नमस्ते फ्रेंस मैं हूं कविता मेरे कुकिंग चैनल कवीधा की रस्वई में आप सब से स्वागत है फ्रेंस आंड से को रऴाले हो वेज बन हम चाओ शूप मुझाना बहुत है बहुत एकम सामगडियों से यह वेड मनचाव सूप बनता है आप अपने पस्छन के वेजीटेवल इसमे यूज़ कर सकते हैं तो आयए शुरू करते हैं वेड मनचाव सूप कर लिया है दस से बारा हमने लशन को बारिक चौप कर लिया है हमने आदा कैरेट को बारिक चौप किया है स्प्रिंग ओनियन के ग्रीन पार्ट को हमने बारिक चौप किया हुआ है थोड़े से कैबेज को हमने बारिक चौप किया हुआ है हमने एक मिडियम साइज के ओनियन को बारीक चौप किया है चार से पार्ट मस्रूम खुर बारीक काट लिया है हाफ टेवल इसपून वैनिगर हाफ टेवल इसपून क्रस्किय हो ब्लैक पेपर वाटर लिया हुआ है इसके बतले आप वेजिटबल स्टॉक भी यूज़ कर सकते हैं 1.5 टेबल इस्पून कॉनफलो सॉल्टू टेस 1.5 टेबल इस्पून से भी कम सुगर 1.5 टेबल इस्पून रेच चिली सॉस 1.5 टेबल इस्पून सोया सॉस 2.5 टेबल इस्पून डालेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे तेल गरम हो चुका है इसमें हम जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिली डालेंगे और इसे हम लाइकली सॉटे करेंगे चिंजर गालिक हो चुका है अब इसमें हम ओनियन डालेंगे ओनियन को भी हम सॉटे करेंगे हमें सूप में सारे वेजिटेबल को हाफ टूप करना है इसलिए ओनियन को भी हमने हाफ टूप किया हुआ है अब इसमें हम सारे वेजिटेबल एक एक करके डालेंगे कैबेज, मश्रूम, आप अपने पसंद के अनुसाल वेजिटेबल इसमें यूज कर सकते हैं, सब वेजिटेबल को हम हलका साटे करेंगे, अब इसके अंदर हम थोड़ा सा नमक एट करेंगे, थोड़ा सा सूगर डालेंगे, और अच्छे से मिक्स कर देंगे, अब इसमें हम वन एन हाफ टेबल इस्पून रेट चिली सॉस डालेंगे, आप अपने पसंद के अनुसा तीखा कम जादा कर सकते हैं, वन एन हाफ टेबल इस्पून सोया सॉस, सोया सॉस में नमक रहता है, इसलिए सॉस समझ के डालें, सब को मच्छे से मिक्स कर देंगे, वेजिटेबल को हम हाफ ही कूप करेंगे, अब इसमें हम हाफ टेबल इस्पून ब्लैक पेपर क्रस्ट करेंगे, और अच्छे से वेजिटेबल में मिक्स कर देंगे, आप इसमें पनीर के छोटे छोटे चोटे पीसे करके डाल सकते हैं, या तो टोफू डाल सकते हैं, अब सब्सक्राइड करेंगे वर्टर के बदले आप वैजिटेबल स्टॉक भी यूजज लिए Y crazy अपने कर सकते हैं अपने पसंद के अनुसार शूप झाल कर सकते हैं अब इसमें हमें ही कुबाल आने देंगे हैज का फ्लेम हाई करके हम इसमें शूबाल अपन आने देंगे एक भी लम्स ना रहे और इसे हम सूप के अंदर डाल देंगे इससे सूप का थीकनेस बना रहेगा सूप में अच्छे से हम कॉन्फरो को मिक्स कर देंगे आप देख सकते हैं हमारा जो सूप है थोड़ा थीक हो चुका है अब एक उबाल आने देंगे सूप में अब इसके अंदर हम हाफ टेवल इस्पून वैनिगर डालेंगे आप हमेशा याद रखे कि जो वैनिगर है हमेशा लाश्ट में ही डाले अब हमारा सूप जो है वो रेडी हो चुका है गैस का फ्लेम हम बन कर देंगे अब इसे हम गर्मा गरम परोसेंगे सर्विंग बॉल में इसे हम इस्प्रिंग ओनियन से गार्निस करेंगे और इसके अंदर हम फ्राइ नुड़न डाल के खा सकते हैं लthoseगे आपको जरू पसंद आएगी अपने एक्सी प्रिंग नीचे कमेंड बॉक्स में जरू सेर कीजे मेरे वीडियो को लाइक कीजे सेर कीजे कमेंड कीजे और मेरे चैनल कवयता की रसवई को सब्सक्राइब कीजे तो फ्रेंज फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ तब तक के लिए फ्रेंज गुडबाई